पीएम मोदी ने शुकरवार को दूसरी चुनावी रेली राजिस्तान के बाड मेरे में की यहां आरोप लगाया कि इंडी गडबंधन के दल देश से परमाणू खत्यार खतम करना चाहते हैं उन्होंने कहा मैं पूछना चाहता हूँ कि आप किसके इशारे पर काम कर रहे हैं जो भारत को शक्ती हीन करना चाहता है आखिर किसके दबाओ में आपका गडबंधन हमारी परमाणू ताकत को खतम करना चाहता है इसके साथी मोधी ने कॉंग्रेस पर सविधान को लेकर जूट बोलने का भी आरोप लगाया मोधी ने कहा कि ये 400 सीट की बात इसलिए हो रही है क्योंकि आपने 10 साल अच्छे काम करने से मुझे रोकने की कोशिश की है देश आपको सजा देना चाहता है उन्होंने कहा जहां तक सविधान का सवाल है तो लिखकर ले लीजिए कि बाबा साहिब अंबेट कर खूद आ जाएं तो भी सविधान खतम नहीं कर सकते हमारा सविधान हमारे लिए गीता है, रामायन है, बाइबल है, कुरान है यह चुनाव लोकतंत्र को मजबूत करने का चुनाव है कॉंग्रेस ने पांच दशक से ज़्यादा देश पर हुकुमत की लेकिन एक भी एसी बड़ी समस्या नहीं है, जिसका पूरा सवाधान दिया आपको इसी के साथ मैंने रही है, एशा इस इंडिया के साथ हन्ने बाद